हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani energy solution की। एक परसेंट की तेज़ी के साथ बंद रहा, डोजी या स्पिनिंग टॉप जैसी कैंडल बनी, आगे क्या हो सकता है उसकी एनालिसिस करेंगे आने वाले हफ्ते में। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ऐसी जानकारी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। इस, इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, साथ साथ हम डेली एक शॉर्ट वीडियोस भी अपलोड करते हैं, वो भी आप चाहे तो देख सकते हैं। उसके अंदर भी ऐसे स्टॉक शेयर करते हैं जिसके अंदर आने वाले समय में तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। आज भी हम रात को शॉर्ट वीडियोस अपलोड करेंगे, वो भी ज़रूर देखें। यहाँ पर जो है एक एक हज़ार और चालीस के आसपास का हाई बनाया, कुछ लेवल और ऊपर चला जाता तो अच्छा रह सकता था। निफ्टी के अंदर आज अच्छी तेज़ी थी, लेकिन एक चीज़ है वो यहाँ पर हम देखें पहले उससे यहाँ पर जो है आज के वॉल्यूम की बात कर लेते हैं, कारोबार की बात करें तो आज भी इसके अंदर डिलीवरी वॉल्यूम अच्छा खासा यहाँ पर दिख रहा है, साढ़े सोलह लाख की डिलीवरी उठी है। अभी भी ये स्ट्रेंथ जो है वो इसके अंदर दिख रही है। डिलीवरी वॉल्यूम की बात करें तो एक डिमांड जोन अभी भी यहाँ पर दिख रहा है। अब यहाँ पर निफ्टी की बात करते हैं तो जब यहाँ पर निफ्टी को हम देखते हैं 22,225 के ऊपर इसने क्लोजिंग दी, लेकिन ऊपर से यहाँ पर अच्छा खासा करेक्शन आया। ये भी एक रीज़न है इसके अंदर आज ज़्यादा तेज़ी नहीं आने का ऐसा लग रहा है। इसका हाई और लो ज़रा देखें, लो तो ठीक है सवेरे बना था, लेकिन 22,516 के आसपास गया, वहाँ से एक शार्प करेक्शन आया और ये 22,225 के आसपास इसने जो है लो बनाया, वहाँ पर वापस से सपोर्ट लिया कहीं ना कहीं। अभी यहाँ पर 22,270 दिखाई दे रहा है, लेकिन I think उसी लेवल के आसपास जो है इसने सपोर्ट लिया होगा। इसके ऊपर निफ्टी के ऊपर भी हम बाजार के ऊपर भी हम एनालिसिस करेंगे आज या कल, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। लेकिन अब एक चीज़ अच्छी यहाँ पर दिख रही है कि 22,225 एक सपोर्ट दिख रहा है, तो इसके ऊपर टिका रहता है तो अभी भी इसके अंदर चांसेस हो सकते हैं आने वाले समय में एक स्ट्रेंथ वापस आने के। पहले तो जो है यहाँ पर हम इसके प-, पंद्रह मिनट का चार्ट देख लेते हैं। जब हम इसका देखते हैं तो यहाँ पर क्लियरली है जो अच्छा खासा वॉल्यूम दिख रहा है, तेज़ी भी बनी, 1040 के आसपास गया भी। 9 वीक के मूविंग एवरेज के ऊपर अगर ये निकल जाता तो अच्छा रह सकता था। और लेकिन ये जैसे ही वो बाजार के अंदर शार्प करेक्शन ऊपर से, ये करेक्शन है, इसको प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हैं, क्योंकि लाइफ टाइम हाई के पास पहुंचा था, तब भी हमने कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर पोस्ट भी डाली थी। बिल्कुल उसी लेवल के आसपास ऐसा होता है, जब दोबारा वहाँ पर जाता है तो एक बार प्रॉफिट बुकिंग जो ट्रेडर्स जिन्होंने नीचे खरीदारी की हो वो हो सकता है उन्होंने ऊपर में प्रॉफिट बुकिंग की हो। अब यहाँ पर जो है इसी वजह से कहीं ना कहीं इसके अंदर भी ये प्रॉफिट बुकिंग आई। और यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो यहाँ पर भी क्लियरली विजिबल है। आज का ज़रा हाई जो है 1040 के आसपास हमने देखा, बिल्कुल 9 वीक का मूविंग एवरेज और 5 वीक का मूविंग एवरेज उसी लेवल के आसपास है। तो अगर बाज़ार थोड़ा सा ऊपर क्लोजिंग देता तो ये भी इसके ऊपर जा सकता था, अगर वहाँ पर क्लोजिंग दे देता तो अच्छा रह सकता था, क्योंकि पिछले 3 हफ्तों से इन दोनों ही मूविंग एवरेज के नीचे काम कर रहा है। तभी हमने जब यहाँ पर फर्स्ट वीक में यहाँ पर इसके नीचे क्लोजिंग दी थी तभी बात की थी कि इसके अंदर अब स्ट्रेंथ के अंदर थोड़ी सी कमी दिख रही है, इन लेवल के ऊपर निकलता है तभी इसके अंदर तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। साथ साथ आज एमएसीडी का बेरिश क्रॉसओवर भी हुआ है वीकली चार्ट के ऊपर, वो भी हम देखेंगे। पहले तो यहाँ पर डेली चार्ट के ऊपर ये दोनों ही मूविंग एवरेज ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर दिख रही है, इसके भी ऊपर निकलना जरूरी है, तब इसके अंदर तेज़ी आ सकती है। तब तक अभी 3 दिन की बात करें तो 50 डेज़ के मूविंग एवरेज के आसपास ये रजिस्टर फेस कर रहा है।
बुलिंजर बैंड को यहाँ पर लगाया है। अगर गिरावट आती है किसी भी रीज़न से तो अभी भी जो है सपोर्ट नज़दीक दिख रहा है। एक हज़ार छब्बीस का प्राइस है, नौ सौ रुपये के आसपास अभी भी जहाँ पर इसने पिछली बार सपोर्ट लिया था उस लेवल के आसपास अभी भी सपोर्ट दिख रहा है। वो हम जब आरएसआई को देखेंगे तब आपको यहाँ पर जो है आ, समझ में आएगा। 970 के आसपास अभी बुलिंजर बैंड का निचली लाइन है, वहाँ पर भी इसको शॉर्ट टर्म में सपोर्ट मिल सकता है। मिडिल लाइन 1040 के आसपास आज बिल्कुल उस लेवल के आसपास इसने रजिस्टेंस फेस किया और यहाँ पर आप इसको क्लियरली देख सकते हैं। अगर इस लाइन को क्रॉस कर देता तो 1100 तक जाने की इसकी संभावना रह सकती थी। फिलहाल अभी देखें एमएसीडी को, यहाँ पर दोहरी सिचुएशन दिखाई दे रही है और ये आप यहाँ पर खास देख सकते हैं, इसी का मज़ा है स्टॉक मार्केट का। डेली चार्ट के ऊपर जब एमएसीडी को लगाते हैं तो एक बुलिश क्रॉसओवर होने की तैयारी दिख रही है। अगर सोमवार को थोड़ी सी भी पंद्रह बीस पच्चीस तीस रुपए की अगर तेज़ी आई तो यहाँ पर एक जो है बुलिश क्रॉसओवर हो सकता है, उसके बाद और तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। और अगर वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको बुलिंजर बैंड को लगाते हैं तो यहाँ पर बेरिश क्रॉसओवर हो गया है वीकली चार्ट के ऊपर। तो ये वीकली चार्ट थोड़ा सा लंबा चार्ट होता है, तो यहाँ पर थोड़ी सी वीकनेस दिख रही है और यहाँ पर थोड़ी सी पॉजिटिवनेस, तो ये दोनों का अभी मिक्सचर एक चल रहा है। यहाँ पर क्लियरली ये विजिबल है। अभी सपोर्ट और रजिस्टेंस वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। ये जो है सिचुएशन काफ़ी एक इंपॉर्टेंट अभी दिख रही है, क्योंकि काफ़ी दिनों बाद अभी यहाँ पर ये बेरिश क्रॉसओवर हुआ है। लेकिन अगर कुछ लेवल्स को पार कर दे तो वापस से ये जो रेड कलर का बार बना है धीरे धीरे करके वापस से ऊपर एक बुलिश क्रॉसओवर होने की संभावना रह सकती है। और ये भी ना भूले कि आने वाले हफ्ते में आरबीआई की अगर देखें तो वो डेडलाइन सेबी को जो दी थी वो पूरी हो सकती है चार अप्रैल को, क्योंकि तीन महीने जो है वो पूरे हो रहे हैं। तो अगर कुछ पॉजिटिव सरप्राइज न्यूज़ आती है तो इसके अंदर वापस से तेज़ी की संभावना हो सकती है। अब क्या होगा वो देखना बनता है। आने वाला हफ्ता काफ़ी एक इंपॉर्टेंट रह सकता है adani group के लिए अगर देखें तो। यहाँ पर तो यही लग रहा है। आरएसआई की बात करें, जैसे कि हमने देखा अभी ये 47 के ऊपर है। अगर किसी भी रीज़न से नीचे में गिरावट आती भी है तो नौ सौ रुपये के आसपास एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। ये लेवल ज़्यादा दूर है नहीं, ये हज़ार रुपये के आसपास का अभी प्राइस है और वहाँ पर अगर किसी को ख़रीदना है तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी एक बनने की संभावना रह सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। क्योंकि अगर आर नीचे आएगा तो ये आर एस आई वापस से थर्टी के पास आता है तो एक वहाँ से वापस से बाउंस बैक देने की संभावना रह सकती है, जैसे कि यहाँ पर हुआ था। यहाँ से लेकर यहाँ तक अच्छी खासी तेज़ी इसके अंदर आई थी, दस परसेंट से भी ज़्यादा भागा था ये। और तभी भी हमने चर्चा की थी कि अभी इसके अंदर बाउंस बैक आ सकता है, वो वीडियो अभी भी मौजूद है, चाहे तो इसको भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक हज़ार छब्बीस का प्राइस है, फिबोनाची के रिट्रेसमेंट लगाया है। ये लेवल सभी काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो तेज़ी आई थी उसके रिट्रेसमेंट है। प्राइस इसके अंदर थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस हो सकते हैं। अब यहाँ पर जो अभी प्राइस है उसके नीचे के जितने भी प्राइस है वो सपोर्ट हो सकते हैं, उसके ऊपर के जितने भी प्राइस है वो रजिस्टेंट हो सकते हैं। और यहाँ पर अभी इसका पहला जो सपोर्ट है वो नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास का दिख रहा है, उसके बाद जो है नौ सौ बीस रुपये के आसपास का। इसके अंदर यहाँ पर ये जो बड़ी सी कैंडल दिख रही है रेड कलर की, उसी लेवल के आसपास इसने जो है सपोर्ट लिया था। तो ये सभी लेवल काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। ऊपर में जो है इसके अंदर अभी देखें एक हज़ार और पैंतालीस के आसपास का जोन, ये रजिस्टेंट पहला इसका नज़दीकी हो सकता है, उसके बाद ये ग्यारह सौ तीस रुपये के आसपास का जोन। आज भी एक हज़ार चालीस के आसपास ही इसने रजिस्टेंट फेस किया है।
और अब यहाँ पर इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन भी देख लेते हैं। सोमवार की अगर बात करें शॉर्ट टर्म की एक से दो दिन की, तो जैसे कि हमने देखा एमएससीडी को डेली चार्ट के ऊपर, तो अगर कुछ तेज़ी आती है तो थोड़ी सी और तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। अदरवाइज अगर सपोर्ट अगर कुछ तोड़ता है, खास करके हज़ार रुपये का लेवल, तो थोड़े से और नीचे जाने की संभावना रह सकती है। और यहाँ पर यही जो है मार्केट की जो है खूबसूरती रहती है यहाँ। और शॉर्ट टर्म की अंदर अगर बात करें तो यहाँ पर अभी एक हज़ार बाई छब्बीस का प्राइस है, तो नीचे में अगर सपोर्ट की अगर बात करें तो पहला सपोर्ट जो दिख रहा है एक हज़ार रुपये के आसपास का, in the round figure number देखें पाँच दस रुपये ऊपर नीचे हो सकते हैं। उसके नीचे देखें तो एक नौ सौ अस्सी, उसके नीचे देखें तो नौ सौ पचास से लेकर नौ सौ रुपये के आसपास का जोन। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला रजिस्ट्रेशन जो दिख रहा है एक हज़ार पचास का, उसके बाद देखें तो एक हज़ार और पचहत्तर का लेवल, उसके बाद जो है ग्यारह सौ रुपये से लेकर ग्यारह सौ तीस का जोन। ये अभी शॉर्ट टर्म की अगर बात करें एक से दो दिन की, सोमवार मंगलवार के, ये सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन इसके हो सकते हैं। और यहाँ पर अभी देखें तो एक चीज़ पॉजिटिव अभी यहाँ पर अभी भी क्या दिख रही है तो वो इसके वॉल्यूम, जो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक अच्छा खासा वॉल्यूम था और उसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक का वॉल्यूम। आज भी हमने देखा कि अच्छी खासी डिलीवरी उठी, साढ़े सोलह लाख की डिलीवरी, हज़ार रुपये के ऊपर का प्राइस है, तो आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने रुपए की इसके अंदर बाइंग हुई। अभी भी ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं अच्छा खासा एक्यूमुलेशन हो रहा है। जब प्राइस यहाँ पर था ऊपर तब भी अच्छा खासा एक्यूमुलेशन हुआ, उसके बाद ये नीचे आया यहाँ पर तब भी अच्छा खासा एक्यूमुलेशन हुआ, तो अभी भी डिमांड जोन इसके अंदर बरकरार है ऐसा लग रहा है। हो सकता है कि वो ट्रेडर्स जो है लॉन्ग टर्म के लिए इसे अभी भी कुछ कोई ना कोई इसके अंदर खरीद रहा है ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं। तो आज के वीडियो में इतना ही। इसके ऊपर हम वीकली चार्ट के ऊपर हम एनालिसिस करेंगे कल या परसों। लंबा वीकेंड है, तीन दिन की छुट्टी है, तो वो वीडियो आप चाहे तो देख सकते हैं। और कुछ और अपडेट भी आएगी तो वो भी हम यहाँ पर उसके ऊपर भी एनालिसिस करेंगे। और आने वाला हफ्ता काफ़ी यूज़फुल एक जो है एक इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो तब तक के लिए अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.